शिकार मैं विरेश ठाकूर हार्दिग अविनंदर करता हूँ एच्पी शिक्षा चैनल पर तो अभी आपके साथ रूबरू हुए हैं स्कूली चातरों के लिए स्कूल खोलने को लेकर एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है तो क्या ये पूरी ख़बर है आपके साथ साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश की लेटिस नोटिफिकेशन और अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें के चलते सरकार अभी चोटी कक्षा के लिए स्कूल खोलने के पक्ष में नहीं है कोरोना संकर्मन के मावले नहीं बड़े तो आठ नुवंबर से पाच मी से साथ मी कक्षा के लिए भी स्कूल नेमित खुल सकते हैं आगामी फैंसले तक प्रदेश में आठ मी से बार मी कक्षा के बिदार्तियों की नेमित कक्षा हैं स्कूलों में जारी रहेगी वहीं इसके लावा चार नुवंबर को दीपावाली का पर मनाय जाएगा इस दोरान स्कूलों में पांच दिन का वगाश रहेगा ऐसे में सरकार अभी पांच मी से साथ मी कक्षा के बिदार्तियों को स्कूलों में बुलाने के लिए त्यार नहीं है दीपावाली के बाद अगर कोरोना संकर्मन के मामलों में कमी दर्ज हुई तो स्कूलों में नेमित कक्षा हैं शुरू हो सकती हैं शिक्षा विवाज स्कूल खोलने के लिए सरकार के फैंसले के इंतजार में है वहीं अभी स्कूलों में कॉल्ला संकर्मर से बचाब के लिए तई नीमों का पांग करवाने के लिए उपनिदेशकों की जिमेवारियां तई की गई हैं वारे में उच शिक्षा अंगरे शाले ने जिला अधिकारियों को नर्देश भी जारी कर दिये हैं उधर स्कूलों में नीमीत कक्षा इलगाने को आट मी से बारवी कक्षा के विदार्थियों की संक्या में रोजाना बढ़ोतरी दर्ज हो रही है तो यही थी बड़ी अपडेट कि हिमाचल प्रदेश में स्कूली चात्रों के लिए यानि जो पाजमी से साथमी कक्षा के विदार्थियों को बलाए जा सकते हैं इस पर बड़ा फैंसला दीपावाली के बाद होगा इसके लावा हिमाचल प्रदेश में जो दीपावाली का पर्व मनाया जाना है तो इसी दोरान विदार्थियों के लिए पांच दिन का अवकाश रहेगा तो यही थी बड़ी अपडेट तो हिमाचल प्रदेश की लेटस नोटिफिकेशन और अपडेट्स को पाने के लिए चानल को जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वर्चिंग जै हिंद जै हिमाचल